Welcome again all of you. आज हम बात करेंगे जी बायोलॉजी में अगला टॉपिक आपका लाइफ प्रोसेस चैप्टर में ब्लड का। ठीक है जी, अब हम ट्रांसपोर्ट इन एनिमल्स के बारे में डिस्कस करेंगे जी। ठीक है, आगे आपका चलेगा ट्रांसपोर्ट इन एनिमल्स। उससे पहले आपको एक पता होना चाहिए ब्लड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है जी, क्योंकि ये सारी चीज़ें ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है हर एक सेल तक बॉडी की। ठीक है जी, तो ब्लड की अगर डेफिनेशन लिखनी पड़ जाए तो क्या होगी जी, लिखिएगा it is a red coloured red coloured connective tissue. Blood क्या होता है जी, ब्लड होता है लाल रंग का, ये आपको ही पता है, और एक कनेक्टिव टिश्यू होता है, जोड़ने का काम करता है आपकी बॉडी को, कनेक्टिव टिश्यू का काम करता है। ठीक है, तो it is a red coloured connective tissue. Blood की सिंपल सी डेफिनेशन। ब्लड रेड क्यों होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो blood is red due to presence of presence of hemoglobin, presence of hemoglobin in it. Blood होता है रेड क्यों होता है जी, due to presence of haemoglobin. Haemoglobin की प्रेजेंस के कारण क्या होता है, ब्लड का रंग है लाल होता है। तो blood is a red colour connective tissue, blood is red due to presence of haemoglobin in it. समझ आ गया होगा आपका इतना। अगला बात आती है जी, ब्लड के कितने कंपोनेंट होते हैं, ब्लड किन किन चीज़ से बना होता है। वैसे तो ब्लड में बहुत सी चीज़ें होती है, लेकिन द मेन कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं, the main components, the main components of blood are. सबसे पहला कंपोनेंट होता है जी प्लाज्मा। नाम सुना भी आपने, प्लाज्मा डोनेट कर दिया उसने कोरोना पेशेंट ने, जो ठीक हो गया, रिकवर हो गया था। ठीक है, देखते होता है प्लाज्मा पार्ट। एक होता है red blood cells, red blood cells इनको बोल देते हैं जी आरबीसी। आरबीसी की फुल फॉर्म क्या होती है, रेड ब्लड सेल। इसी तरह होती है आपकी बॉडी में ब्लड में वाइट ब्लड सेल्स, डब्ल्यू बी सी, एक होता है आपके पास प्लेटलेटस। डॉक्टर कहता है कि इसकी प्लेटलेटस डाउन चली गई है, ठीक है। यानी ये चार मेन कंपोनेंट होते हैं ब्लड के, मेन कंपोनेंट होते हैं। वैसे बहुत से हैं, कौन कौन से होते हैं? प्लाज्मा होता है, रेड ब्लड सेल होता है, वाइट ब्लड सेल होता है और प्लेटलेटस होता है। अब हम एक एक के बारे में डिस्कस करेंगे जी, प्लाज्मा क्या होता है, क्या फंक्शन होता है इसका, ठीक है। तो अब हम चलेंगे जी प्लाज्मा के बारे में डिस्कस करते हैं। तो इतना वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिएगा जी। आगे देखो जी प्लाज्मा के बारे में, ब्लड के अंदर ही चल रहा है आपका। पहला पार्ट था ब्लड का मेन कंपोनेंट में, पहला कंपोनेंट था आपका प्लाज्मा। अब हम देखेंगे जी प्लाज्मा क्या है। द लिक्विड पार्ट, जो ब्लड का लिक्विड पार्ट होता है ना, द लिक्विड, लिक्विड का साइंस में एक और भी नाम होता है जी, ठीक है। लिक्विड पार्ट कह दो या फिर साइंस के हिसाब से कह दो, और fluid part, the liquid, the liquid part और fluid part of blood is called plasma. जो ब्लड में आप लिक्विड पार्ट देखते हो, ठीक है, उसी को क्या कहा जाता है जी? प्लाज्मा कहा जाता है, ठीक है। फिर पूछा जाए प्लाज्मा कलर कैसा होता है, अगर अकेला प्लाज्मा कलर देखा जाए तो प्लाज्मा इज कलरलेस। प्लाज्मा क्या होता है जी? कलरलेस होता है, उसका खुद का कोई कलर नहीं होता, कलरलेस लिक्विड एंड कंटेन, और उसमें क्या होता है जी? तो प्लाज्मा में 90% वाटर होता है जी। क्या होता है? And contain 90% of water, 90% of water. Plasma में और भी चीज़ें होती हैं। Plasma also contain, plasma also contain dissolved substance, कुछ एक डिजोल्व उसमें घुले हुए सब्सटेंस भी होते हैं प्लाज्मा में। कौन कौन से होते हैं? तो plasma also contain dissolved substance such as proteins, proteins होते हैं, डाइजेस्टेड फूड, digest, digested food etcetera. ये चीज़ें आपको प्लाज्मा के अंदर देखने को मिल सकती है। तो liquid part और fluid part of blood is called plasma. Plasma is colourless liquid and contain 90% of water. इसके अलावा plasma also contain dissolve substance such as proteins हो सकता है, डाइजेस्टेड फूड हो सकता है, एटसेट्रा हो सकता है, ठीक है। इसके बाद आगे है जी रेड ब्लड सेल्स के बारे में। Red blood cells R B C, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे रेड ब्लड सेल क्या है। तो रेड ब्लड सेल होती है, नाम से पता लग रहा है रेड होती है, ये कलरलेस होता है, ये क्या होती है जी रेड। तो R B C are red in colour, और रेड कलर किसके कारण होगा जो आपको पता ही है, ये due to presence of haemoglobin, due to presence of haemoglobin. तो आरबीसी का रंग किसके कारण, <clears throat> आरबीसी का रंग कैसा होता है, रेड होता है, किसके कारण होता है जी, हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। <clears throat> और आरबीसी क्या काम करती है, आरबीसी कैरी करती है जी ऑक्सीजन। क्या कैरी करती है, ऑक्सीजन कैरीज करती है आरबीसी जी, कैरीज ऑक्सीजन। जो आपने सांस लिया अंदर ऑक्सीजन गई आपके, वो लंग से मिक्स हो जाती है ब्लड में। तो ब्लड का कौन सा पार्ट ऑक्सीजन को अब लेके हर एक सेल तक जाएगा, रेड ब्लड सेल लेके जाएगी, ठीक है। तो RBC carries oxygen from the lungs, lungs से क्या करती है आरबीसी, ऑक्सीजन को कैरी करती है to all cell of body, to all cells of body, हाँ, बॉडी की हर एक सेल के पास पहुंचाने का भी काम करती है, ठीक है। फिर बात आती है कि आरबीसी की शेप कैसी होती है। तो RBC are circular in shape. RBC किस शेप में होती है जी, सर्कुलर होती है शेप में। आरबीसी के पास सेल होती है, सेल का एक न्यूक्लियस होता है, आपने पढ़ा भी होगा, प्लांट सेल, एनिमल सेल, उनमें न्यूक्लियस वगैरह जो होते हैं, ठीक है। लेकिन आरबीसी में कोई न्यूक्लियस नहीं होता। RBC do not have न्यूक्लियाई। न्यूक्लियाई का मतलब न्यूक्लियस नहीं होता। बनती कहाँ है आरबीसी? तो RBC are made in the bone marrow. Bone marrow होता है हड्डी का पार्ट, हड्डी के एक अंदर एक पार्ट होता है जिसको बोन मैरो कहते हैं। तो आरबीसी कहाँ बनती है जी? बोन मैरो के अंदर बनती है। लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी कितनी होती है? Is nearly 120 days. RBC की लाइफ स्पैन कितनी होती है? नियरली 120 डेज होती है। ये था आपका आरबीसी के बारे में। आरबीसी में रेड कलर होती है, किसके कारण होती है? हीमोग्लोबिन के कारण। <clears throat> आरबीसी कैरी करती है oxygen from the lungs to the cell of body. RBC are circular in shape होती है, डू नॉट हैव न्यूक्लियस होता है उनके पास। RBC are made in bone marrow और लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी होती है नियरली 120 डेज के अराउंड। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे जी वाइट ब्लड सेल। अब आगे लिखोगे, वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिएगा जी, ठीक है, या आप चाहो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो वीडियो को पॉज करके। इसके बाद हम पढ़ेंगे जी white blood cells. White blood cells short form क्या होती है जी? डब्ल्यू बी सी। ये कैपिटल है जी तीनों डब्ल्यू बी सी, ठीक है। तो डब्ल्यू वाइट ब्लड सेल क्या काम करती है? ये भी कलरलेस होती है। वाइट का मतलब वाइट नहीं होती, कलरलेस होती है, ठीक है जी। तो ये फाइट करती है इन्फेक्शन से। These fight against infection. आपकी बॉडी में कुछ भी इन्फेक्शन फैल जाए अगर उसको बॉडी खुद से ठीक करेगी तो वाइट ब्लड सेल ही होती है जो इन्फेक्शन को रोकने का काम करती है, ठीक है। And protect us from disease, और हमें किससे बचाने का काम करती है जी? बीमारियों से बचाने का काम करती है, क्योंकि इन्फेक्शन रोकेगी तो बीमारियां नहीं आएगी, तो बीमारियों को बचाने का काम भी कौन करती है? डब्ल्यू बी सी फाइट करती है किसके अगेंस्ट, आपके इन्फेक्शन के खिलाफ, ठीक है। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है जी? These are called, these are called soldiers of body, Soldiers of the body. हमारी बॉडी की सोल्जर किसे कहा जाता है? तो हमारी बॉडी की सोल्जर कहा जाता है वाइट ब्लड सेल को, याद रखना जी। सोल्जर किसे कहा जाता है? डब्ल्यू बी सी को, ठीक है। फिर इनकी शेप कैसी होती है? दीज आर स्फेरिकल, स्फेरिकल और इररेगुलर, स्फेरिकल और इररेगुलर इन शेप। ये शेप में या तो स्फेरिकल होगी या फिर क्या होगी जी, इररेगुलर होगी, ठीक है। इनके पास न्यूक्लियस भी होता है, उनके पास आरबीसी के पास न्यूक्लियस नहीं होता, पर इनके पास होता है। दीज हैव न्यूक्लियस, ठीक है जी। ये साइज में स्मॉल होती है आरबीसी से नंबर में, दीज आर मच स्मॉलर, बहुत ज़्यादा कम होती है। आरबीसी तो बहुत ज़्यादा होती है आपकी बॉडी के अंदर, लेकिन वाइट ब्लड सेल कम होती है, much smaller in number than RBC. ये आरबीसी से क्या होती है जी, संख्या में कम होती है। जैसे आरबीसी हज़ार है तो ये हो सकती है एक दो ही हो, ठीक है। तो इनकी संख्या कम होती है एज कंपेयर टू आरबीसी। अब हम बात करें जी लाइफ स्पैन कितना होगा, ये भी बोन मैरो में बनती है। लाइफ स्पैन होगा जी आरबीसी का लगभग तेरह से लेके बीस दिन तक। तो इनका लाइफ स्पैन भी आरबीसी से क्या होता है जी, कम होता है। उनका एक सौ बीस दिन के आसपास था, इनका तेरह से बीस दिन के आसपास ही होता है, ठीक है। उसमें पुराने वाले आर आपकी डब्ल्यू बी सी ख़त्म हो जाएगी, नई डब्ल्यू बी सी बनती रहेगी, ठीक है। तो ये किसके अगेंस्ट काम करती है आपका, फाइट करती है इन्फेक्शन के अगेंस्ट, इसीलिए इनको सोल्जर ऑफ द बॉडी भी कहा जाता है। स्फेरिकल या इरेगुलर इन शेप होंगी, न्यूक्लियस होगा इनके पास, much smaller in number than RBC. RBC से क्या होती है जी, कम होती है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक वाइट ब्लड सेल समझ आ गया होगा जी। लास्ट कंपोनेंट बस बचता आपका प्लेटलेटस। अब हम पढ़ेंगे जी प्लेटलेटस के बारे में। तो नेक्स्ट है जी आपका प्लेटलेटस, ठीक है जी। तो platelets are the platelets are the tiny fragment, platelets are the tiny fragment of special cell of special cells formed in bone marrow. ये भी आपके ब्लड की आधा टीनी फ्रेगमेंट्स का छोटी छोटी सेल्स होती है स्पेशल टाइप की, जो आपकी कहाँ बनती है, सारी बोन सेल जितनी ब्लड सेल होती है वो बोन मैरो में बनती है, ध्यान रखिएगा जी। तो platelets are the tiny fragment of spherical cell. कौन सी सेल होती है? स्फेरिकल सेल होती है। कहाँ बनती है? बोन मैरो में बनती है जी, ठीक है। They do not have nucleus nuclei, उनके पास भी न्यूक्लियस नहीं होता जी। They do not have, they do not have nuclei, इनके पास भी क्या नहीं होता जी, न्यूक्लियाई नहीं होता, ठीक है। किस काम आती है प्लेटलेट्स? मान लो आपको चोट लगी, तो चोट लगने के बाद जो खून जम जाता है वहाँ पर, ताकि ब्लड आपका बाहर ना निकले, तो उसको ब्लड की क्लोटिंग करने का काम किसका होता है जी? प्लेटलेट्स का काम होता है। अगर प्लेटलेट्स डाउन चली जाए और आपको चोट लग जाए तो ब्लड रुक पाना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है जी। तो platelets help in the help in the coagulation, coagulation of blood कह दो चाहे क्लोटिंग ऑफ ब्लड कह दो, एक ही बात है जी। कोएगुलेशन का मतलब ये होता है ब्लड को चोट लगने के बाद जब ब्लड बाहर निकलता है उसको रोकने का काम, उसको जमाने का काम, और clotting of blood. They do not have nuclei. Platelets help in coagulation of blood या फिर clotting of blood in a cut और वाउंड। कोई घाव हो रखा हो चाहे कोई कट लग जाए, उसके अंदर ब्लड की क्लोटिंग करने का काम किसका होता है जी? प्लेटलेट्स का काम होता है, ठीक है। अगला होगा all the blood cells are made in bone marrow. सारी की सारी ब्लड सेल कहाँ बनती है जी? बोन मैरो में बनती है। फ्रॉम एक स्पेशल टाइप की सेल होती है वहाँ बनती है, from the cells called stem cells. जहाँ पर सारी की सारी बनती है, एक स्पेशल टाइप की सेल होती है, उसी सेल को क्या कहा जाता है जी? स्टेम सेल कहा जाता है। तो ये था जी आपका ब्लड। हमने पता ब्लड रेड कलर का कनेक्टिव टिश्यू होता है जी, किसकी प्रेजेंस के कारण होता है? हीमोग्लोबिन के। फिर हमने तीन चार पार्ट पढ़े कि चार कंपोनेंट होते हैं मेन कौन कौन से होते हैं। आपका प्लाज्मा होता है, वाइट रेड ब्लड सेल होती है, आरबीसी होती है, डब्ल्यूबीसी वाइट ब्लड सेल होती है और प्लेटलेट्स होती है। इसके अलावा हमने एक एक चीज़ के बारे में डिस्कस करा कि इनका क्या रोल है, ठीक है जी, और ये क्या काम करती है आपकी बॉडी में, कहाँ इनकी फॉर्मेशन होती है। हाँ, तो आज की वीडियो में इतना ही रहेगा जी। Thank you, have a nice day. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना ना भूलें जी, सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके जरूर बताएं जी वीडियो कैसी लगी। Thank you, have a nice day.